हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस नए वीडियो में हम लोग बात करने वाले C S A T twenty challenge के सिक्स्थ मैच के बारे में, जो कि होने वाला है वॉरियर्स और western province इन दोनों टीमों के बीच में। दोस्तों ये मैच आज शाम को छः बजे स्टार्ट होगा। वेन्यू होने वाला है Saint George Park Port Elizabeth. दोस्तों अब तक हुए हैं चार मैचेस, एक्चुअली कल तक चार मैचेस हुए थे, चारों के चारों मैचेस हम लोगों ने जीते हैं, ठीक है। जो फिफ्थ मैच है हम लोग कवर नहीं कर पाएंगे due to India versus cover नहीं कर पाए because India versus West Indies का मैच सेम टाइम पे स्टार्ट होने वाला था और ये सिक्स्थ मैच है। तो अब तक C S A T twenty challenge हमारे लिए बहुत अच्छा रहा है, हम लोगों ने अल्ट्रा क्लीन स्वीप किए हैं, तो वही हम लोग कंटिन्यू करेंगे। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आपको Telegram Channel से जुड़ना होगा because final updates बहुत मैटर करते हैं और थोड़ा लाइनअप भी लेट आता है, उसके अकॉर्डिंग फाइनल चेंजेस करने पड़ते हैं, न्यू प्लेयर सडनली आ जाते हैं टीम में। तो सारे अपडेट्स आपको Telegram Channel पे मिलते हैं टॉस के बाद। Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट पे मिलेगी। और एक बात याद रखना, Telegram Channel पे जाने के बाद पिछले C S A T twenty challenge के रिजल्ट्स देख लो, या फिर पी एस एल के देख लो, या फिर बी पी एल के देख लो, ठीक है, उसके बाद ही ज्वाइन करना, because अगर आप में रिजल्ट्स ना, आपको रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे तो फिर आपका क्या फ़ायदा होगा ना। तो रिजल्ट्स जाके चेक करो, अगर आपको रिजल्ट सही लगे तो ही ज्वाइन होना, ठीक है। पिच रिपोर्ट की बात करें दोस्तों तो चार मैचेस हुए हैं, पिच ड्राई देखने को मिली है। टोटल चार मैचेस एक ही पिच पे हुए पहले चार मैचेस, ठीक है। तो स्पिनर्स को पहले मतलब फर्स्ट डे से ही हेल्प मिल रहा था। हम लोगों ने फर्स्ट मैच में भी जॉर्ज लिंडे को ट्राई किया था, वो भी दो विकेट ले गए थे। तो वही कुछ देखने को मिला फर्स्ट डे में, तो तो भी ठीक थी बैटिंग करने के लिए पिच। फिर तो सेकंड डे की बात करें तो थर्ड मैच में बिल्कुल रन नहीं बने, वन थर्टी सिक्स भी चेस नहीं हो पाया। और फिर जो शाम वाला मैच था, जो इंडिया में छः बजे स्टार्ट हुआ, साउथ अफ्रीका में दो बजे स्टार्ट हुआ, उस मैच में फर्स्ट इनिंग में सिर्फ वन ट्वेंटी एट ही बने थे। सेकंड इनिंग में चेस हो गया था easily because Keegan Petersen quality batter, उन्होंने रन अच्छे से बनाए, मिलर ने अच्छे से रन बनाए। और सेकंड इनिंग में कहीं ना कहीं फिर थोड़ा सा ना माहौल थोड़ा सा नरमा जाता है, तो बैटिंग करना ईजी हो जाता है स्पिनर्स के लिए, थोड़ा हेल्प कम हो जाता है, ठीक है। ये देखने को मिलता है हर कई कौन से भी कंट्री में जाओ, ये चीज़ें आपको देखने को मिलती है। सेकंड मैच के सेकंड इनिंग की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। यही कुछ आपको इस मैच में भी देखने को मिल सकता है। अब क्या सेम पिच पे मैच होगा, ये हमें फर्स्ट मैच में पता चल जाएगा। अगर फर्स्ट मैच में एक फ्रेश पिच यूज होगी तो उसी पिच पे फिर ये सेकंड मैच होगा, बट स्पिनर्स को हेल्प रहेगा जरूर, ठीक है, ये थोड़ा देख के चलना। वॉरियर्स की पहले बात कर लेते हैं तो अपना ये फर्स्ट मैच लोग जीत के आ रहे हैं। कुछ इस तरीके से इनका पूरा स्क्वाड है, जिसमें से ये ग्यारह प्लेयर्स पिछले मैच में खेले थे, ठीक है। और I don't think ये लोग कुछ भी चेंज करेंगे। अब यहाँ पे इनके हम लोग देख लेते हैं पिछले मैच में हुआ क्या। तो विहान लुबे ऑलराउंडर है, 56 की बढ़िया पारी खेली। मैथ्यू ब्रिस्क ने 36 की एक बढ़िया पारी खेली। जे जे स्मट जल्दी आउट हो गए थे दो रन बना के। डिगो रोजियर ने तीन रन बनाए। और ट्रिस्टान स्टब्स की बात करें, उन्होंने फिफ्टी फिफ्टी वन बनाए थे ट्वेंटी सेवन बॉल में और चार सिक्सेस थे, तो अच्छा इन्होंने फिनिश किया था। यनगोई पे ऑलराउंडर जिन्होंने तीन रन बनाए थे बट बॉलिंग करी नहीं थी। और सिनेथेम्बा क्वेशली इनके विकेट कीपर बैटर है, प्लस ये कैप्टन है, नंबर छः नंबर सात पे बैटिंग करते हैं, पाँच रन बनाए थे not out. बाकी वैन ब्यूरन भी थोड़ी बहुत बैटिंग कर लेते बट जीरो पे आउट हुए थे। डेन पीटरसन एक रन पे रन आउट हुए थे। अब बॉलिंग में देखो विहान लुबे ने पावर प्ले में बॉलिंग करी, दो ओवर डाले थे, दो विकेट ले गए थे, ऑफ ब्रेक स्पिनर है, ठीक है। तो लेफ्ट हैंड बैटर्स के सामने बॉलिंग करेंगे मोस्टली। पीटरसन को दो विकेट्स मिली थी, वो भी लास्ट ओवर में, तब तक इनको कोई विकेट नहीं था, बट ये डेथ में डालते हैं तो फिर विकेट लेने के चांसेस बनते हैं। नबे ने सिर्फ दो ओवर बॉलिंग करी बट दो विकेट ले गए थे, ट्वेंटी नाइन रन दिए थे, बट ये विकेट टेकिंग ऑप्शन है, मैंने आपको लास्ट मैच की वीडियो में भी बताया था, तो इंपॉर्टेंट पिक ये भी है। शेपो नडवंडा खेले थे लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स से, कोई विकेट नहीं मिली बट बॉलिंग अच्छी करी। टी एन वेन ब्यूरेन ने भी पूरे चार ओवर डाले थे लेफ्ट आर्म मीडियम में, इन्होंने इनको कोई विकेट नहीं मिली। और जे जे स्मट्स को एक विकेट मिला था, चार ओवर में बारह रन देके, तो ये भी इंपॉर्टेंट स्पिनर रहेंगे, ठीक है। आप बोलो कि भैया नब्बे को तो बॉलिंग सिर्फ दो ओवर मिली, बट मुझे अगर पूछोगे तो ये स्टिल इंपॉर्टेंट बॉलर है, ये विकेट टेकिंग ऑप्शन है, इनका लास्ट सीजन भी अच्छा रहा था, तो इनको इग्नोर मत करना, ठीक है। इंपॉर्टेंट रहेंगे पीटरसन और नब्बे दोनों आपको डेथ में डालते हुए दिख सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे इंपॉर्टेंट प्लेयर्स देखो, विहान लुबे, ब्रिस्के और जे जे स्मट्स, ये तीन ऐसे टॉप ऑर्डर थ्री बैटर्स है जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट पिक्स रहने वाले हैं, ठीक है। इनको बिल्कुल इग्नोर मत करना। बॉलिंग में डैन पीटरसन एक इंपॉर्टेंट है, नब्बे एक इंपॉर्टेंट है, तो तीन और दो पाँच, ये पांच ऐसे प्लेयर्स हैं, इनको बिल्कुल इग्नोर करके मत चलो, at least in small league. Grand league में फिर आप डिगो रोजियर को ट्राई करो, ट्रिस्टन स्टब्स को ट्राई करो, लास्ट मैच में रन बना के आए हैं। फिर बॉलिंग में अगर देखो तो शेपो नडवंडा को ट्राई करो, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स को हेल्प भी मिल जाता है, लेफ्ट आर्म मीडियम व्यूरन है, इनको ट्राई कर सकते हो। ग्रैंड लीग की मैं बात करूँ, बट स्मॉल लीग के जो मैंने पाँच प्लेयर्स बताए वो आपके मस्ट पिक होने चाहिए। अब दोस्तों हर प्लेयर के ना ओवरऑल स्टैट्स आपके सामने, तो फिर से चेकआउट कर लो। विहान लुबे एक इंपॉर्टेंट है, ब्रिस्के का फॉर्म देखो अच्छा ही रहा था पिछले कुछ मैचेस में, जे जे स्मट्स इंपॉर्टेंट है, रूडी सेकंड जो पिछले मैच में खेले नहीं थे ये भी ट्वेंटी सेवन का एवरेज रखते हैं, तो अगर ये आते हैं टीम में देख के चलना। डिगो रोजिया देखो ट्वेंटी टू का एवरेज है, लास्ट मैच में फ्लॉप रहे थे बट ये अच्छे प्लेयर है, बॉलिंग करेंगे नहीं, लेग ब्रेक बॉलिंग करते बट बॉलिंग नहीं करने वाले। सिनेथेम्बा क्वेशले जो विकेट कीपर बैटर है, कैप्टन है, ये उतनी इंप्रेसिव है नहीं। बाकी ये व्यूरन के चार विकेट से पीटरसन इंपॉर्टेंट है, नब्बे देखो ट्वेंटी टू मैचेस में ट्वेंटी एट विकेट्स प्लस पिछले दो मैचेस के टू विकेट्स, मतलब थर्टी विकेट्स निकाल चुके हैं, तो एक इंपॉर्टेंट है। काइल जेकब्स का देखना, ये right arm leg break spinner है जो पिछले मैच में खेले नहीं थे, चार मैच में तीन विकेट्स इन्होंने निकाली है और मुझे लगता है ये कहीं ना कहीं नडवंडा को रिप्लेस कर सकते हैं, ठीक है। अगर स्पिनर्स के लिए हेल्प है तो ये थोड़ा देख के चलोगे। बाकी प्लेयर्स के भी आप लोग यहाँ पे स्टैट्स चेकआउट कर सकते हो। अब हम लोग बात करेंगे वेस्टर्न की, ठीक है। ये भी अपना फर्स्ट मैच जीत के आए हैं, कुछ इस तरीके से इनके प्लेइंग इलेवन रही थी और कुछ इस तरीके से इनका पूरा स्क्वाड है। टॉन्डी जॉर्जिया I think injured थे तो ये खेले नहीं थे, बट अगर ये फिट हो चुके हैं तो ये आपको खेलते हुए दिख सकते हैं, बिकॉज एक्सपीरियंस है और क्वालिटी प्लेयर है। बाकी इनकी बैटिंग ऑर्डर भी यही रही थी। अब इनके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर्स देखो, रिचर्ड लेवी, ये इनके पास बहुत सारा एक्सपीरियंस है, अराउंड द ग्लोब इन्होंने लीग्स खेली हुई है, इवन ये आईपीएल में खेल चुके हैं मुंबई इंडियंस के लिए, मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था। सक्सेसफुल नहीं रहे बट खेले जरूर है, ठीक है। डेन विलास सेकंड एक important player, George Linde third, ये तीन, Wayne Parnell fourth, Beuran Hendricks fifth, ये पांच ऐसे प्लेयर्स हैं जो आपके स्मॉल लीग के पिक होने चाहिए हंड्रेड परसेंट, ठीक है। इन पांच प्लेयर्स के अलावा जाने की सोचना मत। हाँ, आप अगर रिस्क लेना चाहते हो वो अलग बात है, जैसे आप लोग रिचर्ड लेवी पे रिस्क ले सकते हो, विलास पे रिस्क ले सकते हो, ये आपका कॉल रहेगा, बट ये पांच प्लेयर्स आपके मस्ट पिक होने चाहिए। अब इनके अलावा देखो अवी मगिजमा, ये ऑफ ब्रेक स्पिनर है, बैटिंग भी ठीक ठाक कर लेते हैं, पिछले मैच में भी रन बनाए थे, तो इनको आप लोग ले सकते हो अपनी टीम में।
उसके बाद देखोगे तो right arm leg break spinner Junaid Dawood, मैंने इनके बारे में आपको लास्ट वीडियो में ही बताया था कि आपके लिए गेम चेंजर बन सकते, ये एक विकेट ले गए थे। तो ये कुछ ऐसे पिक्स है जिनको ग्रैंड लीग में रोटेट किया जा सकता है। इवन दो पेसर्स इनके शेपो मोरेकी और मिहाल अली, इनको भी ट्राई कर सकते हो। अब दोस्तों देखो जोनाथन वर्ड ओपन करने को आए थे, वैसे नंबर चार पे खेलते, बट इस मैच में ओपन किया जीरो पे आउट हुए। रिचर्ड लेवे देखो सिक्सटी सेवन बनाए थर्टी नाइन बॉल में, बट इनको ग्रैंड लीग में इस मैच में ड्रॉप किया जा सकता है। गिविन कपलान है, विकेट कीपर बैटर है, बट विकेट कीपिंग नहीं करी थी, छः रन बनाए थे वन डाउन आके। विलास ने ट्वेंटी वन बनाए थे प्लस विकेट कीपिंग करी थी, एक इंपॉर्टेंट है और बहुत सारा एक्सपीरियंस है। जॉर्ज लिंडे ने नोट आउट ट्वेंटी बनाए थे ट्वेंटी वन बॉल में, और अभी मगिजमा ट्वेंटी सिक्स बनाए थे नोट आउट सेवनटीन बॉल में। तो ये दोनों स्पिनर्स ना इंपॉर्टेंट पिक्स है, और मगिजमा तो बैटिंग भी करते, जॉर्ज लिंडे तो ऑब्वियसली करते ही करते, पार्नेल भी बैटिंग करते, बट इनको बैटिंग मिली नहीं थी। अब बॉलिंग में ब्यूरन हेंड्रिक्स ने फर्स्ट ओवर में ही एक विकेट निकाला था, इन्होंने I think Peter Malan को बोल्ड किया था। ये अच्छे बॉलर रहेंगे, इंपॉर्टेंट बॉलर रहेंगे। जॉर्ज लिंडे ने डेथ में भी बॉलिंग करी थी, एक और डेथ में डाली थी, एक और पावर प्ले में डाली थी, तो ये भी इंपॉर्टेंट पिक है। दोनों को दो दो विकेट्स मिली थी। शेपो मोरेका ने सिर्फ दो ओवर बॉलिंग करी थी, वेन पार्नल ने पूरे चार ओवर डाले थे, एक विकेट मिला था। पोंगवा ने दो ओवर डाले थे और जुनैद दाऊद को पूरे चार ओवर मिले थे, एक विकेट मिला था। तो अगर यहाँ पे बॉलिंग सेक्शन में इंपॉर्टेंट बॉलर्स की बात करें, ब्यूरन हेंड्रिक्स, जॉर्ज लिंडे और वेन पार्नल, ये तीन आपके मस्ट पिक रहेंगे। फिर ग्रैंड लीग में आप लोग जुनैद दाऊद, पोंगवा, मोरेकी इनको ट्राई कर सकते हो। अब दोस्तों ओवरऑल स्टैट्स देख लो बाकी प्लेयर्स के। टोंडी जॉर्जी अगर रिटर्न आते हैं एक इंपॉर्टेंट, वैसे करियर एवरेज इनका 21 का ही है, बट एक्सपीरियंस बहुत सारा है, ठीक है। उसके बाद बाकी प्लेयर्स की यासी वैली है, ठीक प्लेयर है, थोड़ी खेलने के चांसेस कम है, मुझे लगा था पिछले मैच में खेलें थे बट खेले नहीं थे, ठीक है। बाकी प्लेयर्स के स्टैट्स देख लो, अगर यहाँ पे शेपो मोरी के देखो थर्टी फोर विकेट्स है, पोंगा के तीन मैच में चार विकेट्स है, जुनिद के चार मैच में दो विकेट्स, बट पिछले मैच का एक विकेट ऐड कर लो इसमें तो पाँच मैच में तीन विकेट हो चुके हैं। उसके अलावा मगिजमा के स्टैट देखो जो पिछले मैच में खेले थे, काइल सिमंड्स एक अच्छे लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर है, हो सकता है आपको इस मैच में खेलते हुए दिखे। बाकी वॉल्टर्स के पास एक्सपीरियंस बहुत सारा है, बट विकेट टेकिंग एबिलिटीज़ मुझे नहीं दिखाई दे रही, तो मैं ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूँगा। तो दोस्तों ये जो वॉरियर्स की टीम है इसमें देखो ओपनर जरूर लेफ्ट हैंडेड है, बट उसके बाद सारे राइट हैंडेड है, right hand right hand right hand right hand, चार राइट हैंड बैटर्स है। तो जॉर्ज लिंडे का रोल बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा as a spinner, left arm orthodox, जो इन चारों को परेशान कर सकते हैं, ठीक है। इवन उनके पास ऑफ ब्रेक स्पिनर भी है मगीजमा, जो यहाँ पे विहान लुबे के सामने बॉलिंग कर सकते हैं। अब इनके पास देखो, इनके पास से नडवांडा लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर नगोई पे है, बट जो इन्होंने इन्होंने पिछले मैच में बॉलिंग करी नहीं थी। और इनके पास विहान लुबे है राइट आर्म ऑफ ब्रेक, और हाँ जे जे स्मट्स भी इनके पास लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर। तो देखते हैं अभी ओपोनेंट टीम में किस तरीके से चीज़ें हैं। तो western province में देखोगे तो ओपनर है जोनाथन बर्ड, मुझे लगता है इनके सामने विहान लुबे पावर प्ले में जरूर आने वाले हैं, ठीक है। अगर फिर से जोनाथन बर्ड जोनाथन बर्ड ओपन करते हैं तो, अगर टोंडी जॉर्जी आ जाएंगे तो ये भी लेफ्ट हैंड बैटर ही है, देख सकते हो। तो मुझे लगता है विहान लुबे आपको फिर से पावर प्ले में बॉलिंग करते हुए डेफिनेटली दिखेंगे। फिर इनके पास तीन राइट हैंड बैटर्स है तो उनके सामने जे जे स्मट्स बॉलिंग करेंगे डेफिनेटली, एंड जॉर्ज लिंडे के सामने फिर से विहान लुबे आपको बॉलिंग करते हुए दिख सकते हैं। तो ये स्पिनर्स ना इंपॉर्टेंट रहेंगे और स्पिनर्स को हेल्प मिल ही जाता है थोड़ा बहुत देख के चलना। तो दोस्तों ये हमारी स्मॉल लीग की टीम, ठीक है। अब यहाँ पे क्या रिस्क हम लोगों ने लिया, मैं आपको एक बार बता देता हूँ। थोड़ा क्रेडिट का इशू था तो कहीं ना कहीं क्रेडिट्स मैनेज करने के लिए मुझे रिस्क लेना पड़ा है। मैंने क्या रिस्क लिया मैं आपको बता देता हूँ। बट उससे पहले कैप्टनसी देखो, पब्लिक आ रही विहान लुबे को कैप्टनसी देके 66% ने दिया हुआ है, वो बनता भी है बिकॉज ओपन भी कर रहे हैं, दो से तीन और बॉलिंग भी करेंगे, लेफ्ट हैंड बैटर है ओपोनेंट टीम में तो इनका बॉलिंग का चांस बनेगा भी, तो आप इनको कैप्टनसी दे सकते हो। बट मैंने इनको वाइस कैप्टनसी दी और कैप्टनसी दी मैंने जॉर्ज लिंडे को बिकॉज बेटर बॉलर है, नंबर चार पे आके कुछ रन बना के देंगे, बट आप इनको रिवर्स करके सेफ भी जा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इनके अलावा Smuts, Wayne Parnell, they are very good picks for captain vice captaincy. Small league में भी कर सकते हो, ग्रैंड लीग में तो करना ही करना है, ठीक है। ये दो पिक्स सॉलिड रहेंगे। अब देखो हम लोगों ने क्या किया है, हमने क्या किया है, हमारे पास थोड़ा क्रेडिट का कम था बिकॉज हमें नब्बे को लेना था, बट हमारे पास आधा क्रेडिट कम पड़ रहा था, तो मैंने क्रेडिट्स मैनेज करने के लिए क्या किया, यहाँ पे स्टब्स को ड्रॉप करके जोनाथन बर्ड को लिया है। स्टब्स आते हैं नंबर पाँच नंबर छः पे, बट बैटिंग उन्होंने सॉलिड करी थी। जोनाथन बर्ड जीरो पे आउट हुए थे, बट मुझे थोड़े क्रेडिट्स मैनेज करने थे तो मैंने स्टब्स को ड्रॉप करके जोनाथन बर्ड को लिया जो ओपन करते हैं। अगर आप बर्ड के जगह पे स्टब्स लेते हो तो फिर आपके पास यहाँ पे नब्बे के लिए ऑप्शन नहीं बचेगा, आपके पास आठ ही क्रेडिट बचता है, तो कोई प्लेयर आप ले नहीं पाओगे। तो कहीं ना कहीं क्रेडिट्स मैनेज करने थे, तो मैं स्टब्स को ड्रॉप करके जोनाथन बर्ड के साथ गया और यहाँ पे बॉलिंग में फिर मैंने यहाँ पे नब्बे को ले लिया। ये चेंज मैंने कर लिया है। अब विकेट कीपर सेक्शन में आपके पास डेन विलास भी है, ये भी एक अच्छे सॉलिड बैटर है जो नंबर चार पे आएंगे। दोनों को भी रख सकते हो। उस सिचुएशन में फिर आपको कोई ना कोई एक ऑलराउंडर ड्रॉप करना पड़ेगा, इधर वेन पार्नेल को ड्रॉप करने का रिस्क लो लो तो फिर आपको यहाँ पे ब्रिस्के मिल जाएंगे, एंड देन फिर आप यहाँ पे जोनाथन बर्ड को ड्रॉप करके स्टब्स भी ले सकते हो। आप कुछ इस तरीके से भी अपनी टीम बना सकते हो, बट वेन पार्नेल को ड्रॉप करना एक रिस्क रहेगा बिकॉज वो पूरे चार ओवर बॉलिंग देते हैं, डेथ में बॉलिंग देते हैं, प्लस बैटिंग भी देते हैं, तो भैया उनको तो मैं ड्रॉप नहीं करने वाला। तो यहाँ पे हम अभी के लिए विलास को ही छोड़ते हैं, यहाँ पे स्टब्स को ड्रॉप करके हम बना बर्ड बर्ड को लेते हैं और यहाँ पे वेन पार्नेल को ले लेते हैं। कुछ इस तरीके से टीम बन जाएगी। जहाँ पे आपके पास आपके पास क्रेडिट्स है, जोनाथन बर्ड को ड्रॉप कर आप स्टब्स को रखते हो तो भी चलेगा, बाकी स्टब्स को ड्रॉप करके आप यहाँ पे डेन विलास भी रखते हो। अगर ये ऐसे प्लेटफॉर्म पे खेलते हो जहाँ पे दो बैटर्स के साथ भी काम चलता है तो मैं स्टब्स से ज़्यादा आपको जो डेन विलास को लेने के लेने का प्रेफर करने को कहूँगा, ठीक है। राइट नाउ ये टीम बनती है, कैप्टन वाइस कैप्टन बता चुका हूँ। इनके अलावा आप जे जे स्मट्स को ट्राई करते हो, वेन पार्नेल को ट्राई कर सकते हो, और कुछ पब्लिक रिचर्ड लेवी को कैप्टन वाइस कैप्टन करके आएगी, मैं आपको बता देता हूँ कर रही है या नहीं कर रही। जी हाँ, थर्टीन परसेंट पब्लिक ने किया हुआ है, बट हम लोग क्या कर सकते हैं पता है, रिचर्ड लेवी को भी ड्रॉप कर सकते हैं, ये रिस्क हम लोग ले सकते हैं। रिचर्ड लेवी को ड्रॉप करके स्टब्स को ले लो, ये हम लोग ऊपर नीचे कर सकते हैं, बट राइट नाउ ये टीम मेरी बनती है। बाकी Final Updates मैं आपको Telegram Channel पे देने वाला हूँ, तो जो भी चेंजेस आप करना चाहते हो कर सकते हो। हर प्लेयर के बारे में बारीकी से मैंने एक्सप्लेन किया है। जो डिफरेंशियल प्लेयर्स है जिनका सिलेक्शन कम है, लाइक जुनैद दाऊद का सिलेक्शन कम है, इनको ट्राई करो आप लोग। उसके बाद देखोगे तो ब्यूरेन को आप ट्राई करो, ऑलराउंडर है। बैटिंग में देखोगे तो रोजियर नंबर चार पे आएंगे, इनको ट्राई करो। और देखोगे विकेट के सेक्शन में तो कोई है नहीं वैसे, विलास तो ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ। तो कुछ डिफरेंशियल पिक्स उनको ट्राई करो। टोंडी जोर्जी अगर आते हैं मैच में तो भैया फिर उनको लेना पड़ेगा। फिर आधा क्रेडिट हमारे पास अभी भी है। जॉर्जी अगर आते तो हाँ, जॉर्जी अगर आते जोनाथन बर्ड को ड्रॉप करके हम लोग डायरेक्टली जॉर्जी को ले लेंगे, हम लोग ये चेंज कर लेंगे, ठीक है। राइट now ये टीम बनती है। बाकी Final Updates मैं आपको Telegram Channel पे दूंगा, Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगी। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक कर देना, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। Thank you so much guys for watching.